अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो ये शरीर में लगेगा ही नहीं, वेस्ट चला जाएगा। कुछ लोग खड़े खड़े पानी पीते हैं, जो बहुत गलत तरीका है। बहुत सारे लोग एक्सरसाइज करके बहुत सारा पानी पीते हैं, ये बड़ी मूर्खता है। बहुत सारे लोग गलत बर्तन का उपयोग करते हैं। XCHM digital में आपका स्वागत है। प्लास्टिक इस दुनिया का सबसे गंदा बर्तन है जिससे लोग पानी पीते हैं। बहुत सारे लोग फ्रूट खाते हैं और पानी पीने लगते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। पानी पीने का सही तरीका क्या है, कब पानी पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए और कैसे पानी पीना चाहिए। प्लास्टिक का बिल्कुल उपयोग ना करें। सबसे अच्छा बर्तन है तांबा। रात भर करीब 8 घंटे इसमें पानी भर के रख दें, इससे आपको कब्ज की समस्या नहीं होगी। साइंस कहता है अगर आप 21 दिन तक किसी काम को करते हैं तो आपको उसकी आदत पड़ जाती है। आप 21 दिन का फॉर्मूला पे काम कीजिए। आपको बैठ के पानी पीना है, तांबे के बर्तन प्रयोग करना है, 3 से 4 सांस में आपको एक घूंट पानी पीना है, जो कि सबसे बेस्ट तरीका है। अगर आप इस तरह से पानी पीते हैं बहुत सारी बीमारियों से बचेंगे, जैसे माइग्रेन, heart प्रॉब्लम, कब्ज़, एसिडिटी, मोटापा, किडनी इत्यादि। आपको कब और कितना पानी पीना चाहिए? मोटे तौर पे खाना खाने के 40 मिनट या 1 घंटे पहले पानी पी लेना चाहिए। फिर खाना खाने के 1 घंटे बाद पानी पियो। आपको सुबह उठ के कम से कम आधा लीटर पानी पीना है। पूरे दिन में हमें करीब, जो पुरुष हैं उन्हें 3 से 4 लीटर पानी पीना चाहिए और जो महिलाएं हैं उन्हें 2 से 3 लीटर पानी पीना चाहिए। और जो लोग एक्सरसाइज करते हैं वो 4 से 5 लीटर तक पानी पी सकते हैं। आप ये जानते होंगे कि हमारे शरीर के हिस्से में लगभग हर जगह पानी है। ब्रेन में 75% पानी है, ब्लड में 83%, heart में 79% है, बोन्स में 22% पानी है, लीवर में 86% है और किडनी में 83% पानी है। दोस्तों, आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा? XCHM digital को सब्सक्राइब करें। हम फिर जल्द आएंगे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर।